और जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटा हिंसा हिंसा हिंसा, नफरत नफरत नफरत, असत्य सत्य असत्य।
सदन में राहुल गांधी ने हिंदू धर्म पर एक टिप्पणी की है जिसको लेकर पूरे देश में बवाल मचा हुआ है। भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ कई अन्य पार्टियों ने भी सदन में इसका विरोध किया। लखनऊ में भी इसको लेकर के लोगों के मन में अलग अलग तरह के सवाल उठ रहे हैं, लोग अलग अलग तरीके से अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। आज हम बात करेंगे राष्ट्रीय हिंदू वाहिनी संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष धर्मेंद्र शुक्ला गोपाल जी से कि वो इस मुद्दे को कैसे देखते हैं। सर, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि राहुल गांधी ने जो सदन में हिंदू धर्म को लेकर टिप्पणी की थी उसको कैसे देखते हैं?
देखिए, राहुल गांधी जी का जो बयान आया है वो तो हिंदू समाज ने हमेशा निंदा किया है, तो हमें लगता है आज हम फिर निंदा करेंगे। इसके अलावा हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि इनका जब मन करता है या पूरे हिंदू समाज को बदनाम करते हैं। और हिंदू का मतलब ही इन्होंने बता दिया कि सत्य असत्य, और हिंदू को तरह तरह की बातें ये हिंदुत्व को लेकर के करते हैं और इनकी पुरानी आदत रही है। जब इसके पहले भी एक बार इन्होंने बयान दिया था कि हिंदू और हिंदुत्व ये दो अलग अलग हैं, तो इस प्रकार से राहुल गांधी की आदत है उस प्रकार के अनर्गल बयान देना। इनको माफ़ी मांगना चाहिए और हमें लगता है इनको माफ़ी नहीं मांगना चाहिए, इनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए और सदन को चाहिए कि इनके इनके खिलाफ कोई भी अध्यादेश ला करके इनकी सदस्यता रद्द की जाए।
जैसा कि राहुल गांधी ने सदन में बोला कि जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो हमेशा हिंसा की बात करते हैं, असत्य बोलते हैं। क्या लगता है कहीं से इस चीज़ को उनको कहना चाहिए या जो भी उनके मन में है हिंदू धर्म को लेकर के, क्या वो यही है सत्य?
देखिए, राहुल गांधी जी का कहना कि हिंदू हिंसा की बात करते हैं, असत्य की बात करते हैं, ये सरासर गलत है। अरे हिंदू तो वो लोग हैं जो हम सनातन संस्कृति को मानने वाले लोग हैं, जहां पर आज भी हमारे घरों में पहली रोटी गाय के लिए और आखिरी रोटी कुत्ते के कुत्ते के लिए बनाई जाती है। आज भी हमारे घरों में छत पर हमारी माँ बोलती है कि जाओ छत पर ये दाना रख करके आओ, कोई पक्षी भी भूखा ना मर जाए, कोई पक्षी प्यासा ना मर जाए, इसलिए पानी छतों पर रखे जाते हैं। और आज उसी हिंदू को ये बताते हैं कि हिंदू हिंसा करता है, हिंदू असत्य बोलता है, और ये फिर उसी हिंदू हिंदुत्व को लेकर के ये राजनीति करते हैं और ऊपर से जनेऊ पहनते हैं और अंदर से भी जनेऊ पहनते हैं। उस प्रकार के राहुल गांधी है ये।
तो राहुल गांधी तो खुद को भी चुनाव के समय हिंदू बताते थे, कई मंदिरों में गए, अपने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान वो जहां भी जाते थे, कोई मंदिर होता तो, तो वहां जाते थे। तो क्या लगता है कि हिंदू धर्म को लेकर उनका नजरिया इस तरह से अचानक क्यों बदला है?
देखिए, उनको लगता है कि ये हिंदू समाज बेवकूफ है, उनको लगता है सिर्फ वोट बैंक है हिंदू समाज, और वो अपने वोट बैंक के लिए सिर्फ वो अनर्गल बयान देते हैं। क्योंकि जब उन्होंने सदन में ये कहा तो सबसे पहले उन्होंने गुरु नानक जी की फोटो दिखाई, और फोटो दिखाने के बाद उन्होंने फिर गुरु नानक जी की फोटो को इस प्रकार से सदन के पटल पर रखा कि अ, सदन के अध्यक्ष को भी इस पर बोलना पड़ा कि इस प्रकार से आप ना करें, उनको हम पूछते हैं। फिर उन्होंने उसको ठीक से रखा। इसके बाद उन्होंने अ, अ, इनका ईसाई क्रिश्चियन का भी रखा इन्होंने, उसी प्रकार से ईसाई की बात करी, फिर उन्होंने मुस्लिम की बात करी। लेकिन जब हिंदू की बात करने की बात आई तो हिंदू पर इन्होंने कहा कि हिंदू जो आज हिंदू है, हिंदू अपने आप को हिंसा से जोड़ता है, हिंदू को हिंसावादी बताया और हिंदू को हिंसावादी बताया, और हिंदू के साथ साथ उन्होंने असत्य और पता नहीं किन किन भाषाओं में उनको लगता है कि जितनी गाली दे सकते थे वो, उन्होंने उतनी गाली हिंदू समाज को दिया है। इसके लिए ये देश इनको कभी माफ नहीं करेगा, और ये वही कारण है कि आज कांग्रेस पार्टी बिल्कुल धरातल में समाते हुए जा रही है।
राहुल गांधी जब ये बयान दे रहे थे तो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनका विरोध किया, उनसे इस तरह की बातें ना करने के लिए कहा, लेकिन उसके बाद कोई बड़ा रिएक्शन नहीं दिख रहा है, ना भाजपा की तरफ से ना एनडीए की तरफ से। इसको कैसे देख रहे हैं?
देखिए, हिंदूवादी संगठन, इस देश के बहुत सारे हिंदूवादी संगठन हैं जो पूरा हिंदू समाज आक्रोशित है। 110 करोड़ हिंदू समाज पूरा देश का आक्रोशित है। हम सब इस देश में रहते हुए हिंदू, हम हिंदुत्व की बात करते हैं, हम सनातन संस्कृति की बात करते हैं, और हम सूर्य चंद्रमा को मानने वाले लोग हैं, हम पेड़ पौधों को मानने वाले लोग हैं, हम जानवरों को मानने वाले लोग हैं, सब में अपना ईश्वर देखते हैं। इसके बाद इस सनातन संस्कृति के देश में, हिंदुत्व के देश में इस प्रकार की बात बोलना कहीं ना कहीं वाकई चिंताजनक है। और राहुल गांधी को ये सोचना चाहिए, क्योंकि अभी वो चुनाव फिर आएगा, फिर आपको मंदिर मंदिर भागना पड़ेगा, फिर आप कहीं के नहीं रह जाएंगे। अभी भी समय है राहुल गांधी जी, चेत जाइए।
तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि राहुल गांधी अपने आप को हिंदू कहते हैं, आपको क्या लगता है इस तरह के बयान दे रहे हैं, किस धर्म से संबंध है उनका?
देखिए, मैंने फिर अभी अभी मैंने पहले भी कहा था, आप शायद थोड़ा सा कंफ्यूज हुए। राहुल गांधी के पिताजी का नाम था राजीव गांधी, और राजीव गांधी के पिताजी का क्या नाम था? फिरोज गांधी। फिरोज गांधी को गांधी किसने बनाया? फिरोज गांधी और इंदिरा गांधी, जब इन दोनों लोगों का विवाह हुआ था, जहां तक मुझे जानकारी है, जहां तक मैंने इस चीज को समझा है, तो फिरोज गांधी पहली बात तो गांधी थे ही नहीं, वो तो महात्मा गांधी ने जब अपना सरनेम दिया था तब जाकर के वो गांधी हुए थे। लेकिन गांधी से पहले फिरोज गांधी क्या थे, ये सोचने वाली बात है। और फिरोज गांधी के पिताजी का क्या नाम था, इस पर भी देखने की जरूरत है। तो जब जिसके डीएनए में ही हिंदुत्व नहीं है, जिसके डीएनए में ही सनातन संस्कृति नहीं है, वो हिंदुत्व की बात क्या करेगा?
अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष भी हैं, तो क्या इस तरह के बयान नेता प्रतिपक्ष को देना शोभा देता है सदन में, वो भी, और सदन में कार्रवाई की बात लगातार भाजपा कह रही है, लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ। तो क्या नेता प्रतिपक्ष का इस तरह का बयान संसदीय है?
देखिए, कहीं ना कहीं राहुल गांधी जी की जो बात निकल करके आती है वो इनका एक कॉमेडी बन गया है और हमें लगता है सिर्फ ये चुटकुला सुनाते हैं सदन को और ये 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 हंसने वाली बात है और बल्कि उन्होंने हिंदू धर्म का मजाक उड़ाया है, इनको कोई भी गंभीरता से लेता नहीं है। और जिस प्रकार से सदन में इस, इस बात को इन्होंने रखा है, देश के ये बड़े नेता हैं और कांग्रेस पार्टी छोटी पार्टी नहीं है और कांग्रेस पार्टी के ये मुखिया है और मुखिया ही है ये, अध्यक्ष तो कोई और है लेकिन ये भी मुखिया ही है कांग्रेस के। इसके बाद भी इस प्रकार का बयान आता है। हमें लगता है कि हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी जब इतने उच्च शिखर पर बैठे हुए हैं, इसके बाद भी उनका कोई भी बयान, वो सवा सौ करोड़ देशवासियों की बात करते हैं, 140 करोड़ देशवासियों की बात करते हैं, वो जब भी बात करते हैं, कभी उन्होंने हिंदुत्व की बात नहीं की, कभी उन्होंने देश को बांटने की बात नहीं की, कभी उन्होंने जातियों को अलग अलग बात करने की बात नहीं करी। लेकिन राहुल गांधी का जब भी बयान आता है कि एक बार नहीं, इनके जितने भी नेता हैं इस प्रकार का बयान देते हैं, अनर्गल बयान देते हैं और जानबूझ करके बार बार या आहत करते हैं कि हिंदू समाज आहित आहत हो।
भाजपा के ऊपर लगातार यह आरोप लगाया जाता था कि भाजपा धर्म की राजनीति करती, हिंदू मुस्लिम की राजनीति करती है, लेकिन देखने में आ रहा है कि कुछ समय से विपक्ष की पार्टियाँ ही इस तरह के बयान किसी धर्म विशेष को लेकर के दे रही हैं। तो भाजपा का स्टैंड क्या ठीक है इस समय? जो
देखिए, हमें लगता है अब इनकी लुटिया डूब रही है, इनको लगता है कि कुछ सीटें ये पा गए तो इनको ये ये बौरा गए, ये पगला गए हैं, एकदम ये पागल हो चुके हैं और ये जो जीत है ये इसको हजम नहीं कर पा रहे हैं। ये विपक्ष में होने के बाद भी इनकी यह हाल है, अगर ये कहीं सरकार में आ जाएंगे तो इनका क्या हाल होगा। हमें लगता है कि इस देश में जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं वो बहुत ही अच्छी सरकार चला रहे हैं और उससे अच्छी सरकार कोई हो भी नहीं सकती। और इस प्रकार के बयान जानबूझ करके दे रहे हैं क्योंकि अभी कुछ समय बाद चुनाव आने वाले हैं प्रदेश के, और ये प्रदेश के चुनाव को देखते हुए इस प्रकार के बयान जानबूझ करके, क्योंकि एक वोट बैंक खुश हो जाए, सिर्फ वोट बैंक को खुश करने के लिए जानबूझ कर ये बयान दिए जा रहे हैं।
तो क्या मांग करते हैं आप? राष्ट्रीय हिंदू वाहिनी संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, क्या मांग है आपकी कि इस तरह के बयान पर राहुल गांधी के खिलाफ किस तरह की कार्रवाई होनी चाहिए और आपका ये संघ क्या करने वाला है राहुल गांधी के इस बयान पर?
देखिए, हमारे संगठन राष्ट्रीय हिंदू वाहिनी संघ पूरे भारत में इसका विरोध करेगा और बल्कि कर भी रहा है। कई कई जगहों पर हमने विरोध किया भी है और हमने अपनी आपत्ति दर्ज कराई है। मैं ये मांग करता हूं, भारत सरकार से मांग करता हूं, सदन से मांग करता हूं कि सदन के अध्यक्ष आदरणीय लोकसभा अध्यक्ष जी इसको गंभीरता से लें और राहुल गांधी के ऊपर सदन की गरिमा को ठेस पहुंचाते हुए, क्योंकि वहां पर बहुत सारे सांसद बैठे हुए थे, सारे सांसद, बहुत सारे सांसदों का मन आहत हुआ है और राहुल गांधी के ऊपर इनकी सदस्यता रद्द की जानी चाहिए और इनके ऊपर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज करना चाहिए।
धन्यवाद।
एक और राहुल गांधी का बयान थोड़ा सा विवादित रहा है। उन्होंने ओम बिरला जी से के ऊपर कहा कि जब मैं उनसे मिलने गया तो उन्होंने शिष्टाचार नहीं दिखाया, लेकिन जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनसे मिलने गए तो उन्होंने उनसे झुक के नमस्कार किया। इसको कैसे देखते हैं? लेकिन ओम बिरला ने कहा कि भाई आ, हमारे हिंदू धर्म में ये संस्कृति है कि हम बड़े को झुककर सम्मान देते हैं। इसको कैसे देख रहे हैं?
देखिए, हमारे यहाँ तो ये परंपरा रही है कि एक दूसरे का सम्मान करना, और हम सब ये हम लोग जितने भी लोग सनातन संस्कृति को मानने वाले लोग हैं, वो चाहे किसी भी उच्च शिखर पर बैठा हो, किसी भी पद पर बैठा हो, अगर छोटे बड़े का लिहाज है तो एक दूसरे से पैर छू करके, हाथ जोड़ करके, प्रणाम करके सम्मान करता है। और हमें लगता है कि राहुल गांधी को ये संस्कार आया ही नहीं, राहुल गांधी जी के अंदर ये संस्कार है ही नहीं, इसलिए उनको पता ही नहीं है कि हिंदू धर्म क्या है, सनातन संस्कृति क्या है, इसलिए वो बार बार हिंदू को अलग और हिंदुत्व को अलग अलग बताते हैं। उनको ये समझना चाहिए और जितने जल्दी समझ जाएं राहुल गांधी जी के लिए बेहतर होगा, क्योंकि अब लुटिया डूबने वाली है उनकी।
धन्यवाद। तो हमने बात करी राष्ट्रीय हिंदू वाहिनी संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष धर्मेंद्र शुक्ला गोपाल जी से। उन्होंने राहुल गांधी के बयान पर अपनी तीखी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि राहुल गांधी लगातार हिंदू धर्म पर चोट पहुंचाते रहते हैं, हिंद कभी हिंदू और हिंदुत्व को अलग बताते हैं, कभी किसी हिंदू धर्म के लोगों के लिए अलग तरह की टिप्पणी करते हैं। लेकिन अब यह सदन में जिस तरह से उन्होंने हिंदू धर्म को लेकर टिप्पणी की कि हिंदू धर्म के लोगों को हिंसक बताया, उनको असत्य की राह पे चलने वाला बताया, ये काफ़ी निंदनीय है। धर्मेंद्र शुक्ला गोपाल जी का साफ तौर पर कहना है कि उनके ऊपर संसदीय कार्य प्रणाली के तहत कार्रवाई होनी चाहिए, उनकी सदस्यता तक रद्द हो जानी चाहिए और राष्ट्रीय हिंदू वाहिनी संघ पूरे भारत में इस चीज़ को लेकर अपना विरोध जता रहा है। आगे भी यह विरोध जारी रहेगा जब तक राहुल गांधी के खिलाफ कोई कड़ी कार्रवाई नहीं हो जाती है। वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश सिंह के साथ संतोष कुमार, Bhoomi TV, लखनऊ।